ओके, तो नेक्स्ट अब हम चलते हैं ड्राइंग की तरफ। ड्राइंग में सबसे बेसिक ड्राइंग जो होती है अपनी वो होती है सपोर्ट और रेजिस्टेंस की। तो ड्राइंग में भी जो सेम फंडा अभी मैं आप लोगों को बता रहा था ना, यहाँ पे स्टार लगाने वाला और इंडिकेटर्स में स्टार लगाने वाला, वही सेम फंडा ड्राइंग में भी आपका होता है। तो ड्राइंग के लिए यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे काफ़ी सारे कंपार्टमेंट बने हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लगाना है तो यहाँ पे आपको एक लाइन करके दिख रही होगी, उस लाइन वाले कंपार्टमेंट के बाजू में जस्ट आपको यहाँ पे एक एरो दिख रहा होगा, ठीक है। तो उस एरो के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, trend line, info line, horizontal ray, ray, इस तरह के बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है। तो मैं आपको सबसे बेसिक बता देता हूँ जिन जिनको आपको स्टार लगाना है, ताकि अगर आप उनको स्टार लगा लोगे ना तो आपको बार बार ढूंढना नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक यहाँ पे एक टूल बॉक्स करके आ जाता है, ठीक है, जिसको आप ऊपर नीचे कहीं पे भी पटक सकते हो। तो इस तरह का आपको एक टूल बॉक्स बन के आ जाता है जिसमें आपकी जो ड्राइंग्स आप डेली बेसिस पे यूज़ करते हो ना वो ऑलरेडी सेव रहते हैं यहाँ पे। तो बार बार आपको यहाँ पे अंदर जाके इस तरीके से ऐसे पूरे मेन्यू के अंदर ढूंढना नहीं पड़ते, क्योंकि इसमें तो आपको हज़ारों ऑप्शंस दिख जाएंगे, ठीक है। तो बार बार ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो बेटर है कि हम उन चीज़ों को स्टार लगा के रखें। तो अगर आप चाहो तो अभी नोट कर सकते हो, वीडियो तो यहाँ पे रहेगा ही, बट अगर आप चाहो तो नोट भी कर सकते हो कि जिन चीज़ों को स्टार लगाना है, ठीक है। तो स्टार जो मैं बेसिकली लगाता हूँ उन चीज़ों को बता देता हूँ एकदम बेसिक, कि हॉरिजॉन्टल रे या फिर जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उसको आप स्टार लगा सकते हो। फिर जो नेक्स्ट ट्रेंड लाइन को आप स्टार लगा सकते हो, नेक्स्ट रेक्टेंगल को आप स्टार लगा सकते हो, और अगर आप एक्सटेंशन के लिए ट्रेंड लाइन बनाना चाहते हो तो रे करके एक होता है उसको आप स्टार लगा सकते हो। और फिब रिट्रेसमेंट अगर आप यूज़ करो तो उसके लिए लगा सकते हो स्टार। ब्रश अगर आप यूज़ करो, ब्रश तो यूज़ करते ही हैं तो ब्रश के लिए स्टार लगा दो। और क्रॉस और प्राइस रेंज वगैरह अगर आपको रिस्क रिवॉर्ड कैलकुलेट करना है तो प्राइस रेंज, ठीक है। तो अब मैं आपको इसमें दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम एक एक चीज़ की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन करके दिख रही होगी। हॉरिजॉन्टल लाइन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो वो सेलेक्ट हो गई है। अब आप जहाँ पे भी अपना माउस क्लिक करोगे, जैसे यहाँ पे मुझे एक लाइन दिख रही है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बन के दिख गई आपको, एकदम क्लियर दिख रही है। तो यहाँ पे वो लाइन बन गई। अब आप इसको ऊपर नीचे उठाना चाहो तो यहाँ पे एक डॉट करके आ रहा है, उस डॉट के ऊपर क्लिक करके आप इसको ऊपर नीचे उठा सकते हो। और सिमिलरली ये मोबाइल में भी काम हो जाएगा बिल्कुल। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन आप ऊपर नीचे उठा सकते हो, और जहाँ पे भी आपको सपोर्ट या फिर ऊपर अगर आपको रेजिस्टेंस लगाना है तो वहाँ पे आप इसको लगा सकते हो, ठीक है। और सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैं शॉर्ट में बता देता हूँ, कुछ भी नहीं होता है। Thank you P D A B sir, I will recommend to all my network, this video will come epic for future. Thank you so much sir. और वही पर्पस था मेरा इस वीडियो को बनाने का कि हो सकता है आज सिर्फ दस पंद्रह लोगों को ज़रूरत हो, बट नेक्स्ट टाइम हो सकता है कि फ्यूचर में किसी को भी ज़रूरत हो तो एक हमारा परमानेंट वीडियो बन जाएगा कि अगर आपको ट्रेडिंग व्यू सीखना है तो आप उसको देख सकते हो वीडियो को, ठीक है। तो सपोर्ट लगाने के लिए बहुत सिंपल फंडा होता है कि जहाँ पे भी बहुत बार स्टॉक टच करके ऊपर गया हो तो वहाँ पे सपोर्ट लगा दें, और जहाँ पे भी स्टॉक हमें दिख रहा हो कि बार बार देखो एक बार टच करके दो बार टच करके इसी लेवल से गिरा है तो वहाँ पे हम लोग रेजिस्टेंस लगा दें, ठीक है। तो ये तो टेक्निकल एनालिसिस का पार्ट हो गया।
और पर्सनली मैं प्रेफर करता हूँ, मैं इस तरह की फुल लाइन प्रेफर नहीं करता, मैं प्रेफर करता हूँ हॉरिजॉन्टल रे। तो हॉरिजॉन्टल रे करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा जिसको मैंने स्टार भी लगा रखा है। तो हॉरिजॉन्टल रे का क्या फ़ायदा होता है ना कि अगर मैं उसको यहाँ पे लगाता हूँ तो वो यहाँ इस तरफ एक्सटेंड नहीं होती, लेफ्ट साइड में एक्सटेंड नहीं होती, वो सिर्फ राइट साइड में एक्सटेंड होती है। आप वाले में येलो दिख रही थी, इसमें तो ग्रीन है, वो तो आप, अच्छा वो भी बता दूं क्या, इसके ऊपर अगर आप राइट क्लिक करते हो ना तो आप इसकी सेटिंग्स, ओके ये तो यहीं पे आ रहा है, यहाँ पे आपको देखो एक डब्बा करके दिख रहा होगा, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो, अभी देखो गायब हो गया। अब जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ एक डब्बा करके आ रहा है। इस डब्बे पे आप जो भी कलर सेट करना चाहते हो, व्हाइट कलर सेट करना चाहते हो, रेड कलर सेट करना चाहते हो, जो कलर मैं सेट करता हूँ, येलो कलर सेट करना चाहते हो येलो कलर सेट कर सकते हो, ऑरेंज कलर जो मैं रखता हूँ ऑरेंज कलर सेट कर सकते हो, ठीक है। तो कोई भी कलर आप उसमें सेट कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो ये हॉरिजॉन्टल रे मैं प्रेफर करता हूँ जिसमें लेफ्ट साइड एक्सटेंशन नहीं होता, इस साइड एक्सटेंशन होता है। तो इससे आपको एक थोड़ा सा ये भी आइडिया लग जाता है कि किस एग्जैक्टली किस पॉइंट को देख के हमने ये लाइन लगाई है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल रे है जिसको मैं प्रेफर करता हूँ। और जो सपोर्ट लगाने के लिए अगर आपको शॉर्टकट चाहिए ना, तो सपोर्ट लगाने के लिए एक शॉर्टकट होता है ऑल्ट प्लस एच। ऑल्ट ये कंप्यूटर वालों के लिए काम करेगा, तो जो ऑल्ट प्लस एच अगर आप दबाते हो तो आपका यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ऑटोमेटिकली आ जाती है, आपको बार बार सेलेक्ट नहीं करनी पड़ती। तो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। देखो अभी जैसे मैंने ऑल्ट दबाया और अब मुझे मान लो इस वाले पॉइंट पे वो लाइन लगानी है, तो मैं एच दबाऊंगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली लाइन बन गई, ठीक है। तो ये एक बहुत सही फीचर मेरे को लगता है। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट चीज़ की तरफ। नेक्स्ट चीज़ अपनी आ जाती है ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन आप यहाँ पे देख सकते हो। तो जो जो आप रेगुलरली यूज़ करते हो, ट्रेंड लाइन करके एक ऑप्शन है, ट्रेंड लाइन आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर मुझे इस लाइन से लेकर इस लाइन तक ट्रेंड लाइन लगानी है तो जहाँ पे स्टार्ट करना है वहाँ पे एक बार माउस क्लिक करो, और जहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन एंड करनी है वहाँ पे आप एक बार क्लिक करो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन बना सकते हो। अब जैसे मान लो मुझे इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक ट्रेंड लाइन बनानी है, तो मैंने इस तरीके से ट्रेंड लाइन बना दी, ठीक है। तो ये सब ड्राइंग के फीचर्स हैं, इनको कैसे यूज़ करना है वो तो आप एक्सपीरियंस के साथ सीख ही जाओगे। इसके बाद हम चलते हैं, इसके बाद हम ट्रेंड लाइन के बाद चलते हैं ब्रश की तरफ। ब्रश करके यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ब्रश करके, तो ये थोड़ा सा आप एक्सप्लोर करोगे तो आपको भी मिल जाएंगे सारे ऑप्शन। मैं बस एक बार जल्दी जल्दी बता देता हूँ ताकि बहुत ज़्यादा टाइम भी ना जाए। यहाँ पे स्टार करके एक ऑप्शन है, इस पे स्टार कर देना ताकि ब्रश भी आपकी सेव हो जाएगी टूल बॉक्स के अंदर, ताकि बार बार आपको अंदर से ना ढूंढनी पड़े। ब्रश आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आप माउस का बटन दबाए रखो, और जब तक आप माउस का बटन दबाए रखोगे आप उसके अंदर कुछ भी रैंडम ड्राइंग कर सकते हो, ठीक है। और जैसे ही आप छोड़ोगे वो बंद हो जाएगी, फिर आप दबाओगे फिर वो स्टार्ट हो जाएगी, फिर आप बंद करोगे बंद हो जाएगी, ठीक है। और इसके अंदर जैसे कभी कभी होता है ना कि हमें कुछ एक दूसरे को समझाने के लिए बनाना होता है। जैसे अगर मान लो मैं कहना चाहता हूँ कि इस वाले पॉइंट पे ध्यान दो तो मैं इसके ऊपर गोला बना दूंगा, ठीक है, और फिर मैं स्क्रीनशॉट लेके अपने दोस्त के साथ या अपने Discord पे शेयर कर दूंगा, तो ये उसके लिए काम आ जाता है। या फिर जैसे मान लो अगर मुझे जल्दबाजी में इधर कुछ एरो बनाना है तो मैं इस तरीके से एक एरो बना दूंगा ताकि आप इस पर ध्यान दोगे इस पॉइंट पे, ठीक है। या फिर मान लो मुझे इधर राउंडिंग बॉटम दिखाना है तो मैं इस तरीके से राउंडिंग बॉटम बना के, जैसे मैं चार्ट में दिखाता रहता हूँ डेली। नेक्स्ट अपना टूल आ जाता है बॉक्स। बॉक्स आपको मिलेगा यहाँ कहीं से। बॉक्स आप देख सकते हो यहाँ पे रेक्टेंगल करके है, तो ये हमारा आ जाता है सपोर्ट या रेजिस्टेंस का। अगर हमें जोन बनाना हो, शायद ये उतना ज़्यादा आपके काम ना आए, बट अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हो। तो रेक्टेंगल अगर आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे रेक्टेंगल बनना स्टार्ट हो जाएगा और जहाँ पे भी आप उसको वापस क्लिक करोगे वहाँ पे वो रुक जाएगा, ठीक है। तो अगर आप कोई जोन बनाना चाहते हो, जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, यहाँ पे एक ये वाला जो जोन है ये एक सपोर्ट जोन का काम कर रहा है, ठीक है। तो आप पूरा पे अगर हाईलाइट करना चाहते हो तो इस तरीके से बॉक्स बना सकते हो। हालांकि अगर आप नए हो तो उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होगा आपका, लाइन से ही काम चल जाएगा आपका, ठीक है। तो ये बॉक्स वाला फीचर हो गया। और जिनको भी आपको मार्क करना है स्टार मार्क कर देना ताकि आप उसके अंदर उसको सेव कर पाओगे और बार बार ढूंढना नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट अपन चलते हैं, आखिरी टूल है वो मैं टूल अभी बता देता हूँ, बाकी उसके लिए एक स्पेशल वीडियो मैं प्लान करूँगा, एटलीस्ट आधा घंटे का एक वो वीडियो रहेगा स्पेशल, 20-25 मिनट का मिनिमम, तो उसमें मैं अच्छे से बताऊंगा कि उसको कैसे यूज़ करना है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट, ठीक है। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपको ये जो तीन डंडे बने हुए हैं त्रिशूल टाइप का, यहाँ पे आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट करके एक दिखेगा, उसको स्टार लगा लेना और फिबोनाची रिट्रेसमेंट आप सेलेक्ट कर सकते हो। और जैसे ही आप वो सेलेक्ट करोगे तो फॉर एग्जांपल मैं बता देता हूँ, फिबोनाची रिट्रेसमेंट स्विंग के ऊपर लगाया जाता है। तो मान लो मैं इस वाले पॉइंट से लेकर इस वाले पॉइंट के स्विंग पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा कि सेलेक्ट करूँगा उसको और एक बार यहाँ पे क्लिक करूँगा, अब वो बनना स्टार्ट हो गया है और अब मैं ऊपर वाले पॉइंट पे क्लिक करूँगा। तो इसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा फिबोनाची को कस्टमाइज़ कर रखा है, बट अगर आप इनिशियली यूज़ करोगे ना तो आपका फिबोनाची कुछ कुछ मतलब थोड़ा कलर डिफरेंट होंगे फिबोनाची के, बाकी लेवल्स तो सेम ही होंगे, बस कलर डिफरेंट होंगे। तो इस तरीके से काफ़ी सारे आपके लेवल्स बन के आ जाएंगे। अब उनको किस तरीके से यूज़ करना है वो फिलहाल तो आपको अपने हिसाब से देखना है। स्क्रीनशॉट कैसे लेना है, स्क्रीनशॉट तो सर जैसे भी आप लेते हो अपने फ़ोन में उस तरीके से ले सकते हो। बाकी यहाँ पे भी एक ऑप्शन होता है स्क्रीनशॉट लेने का, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ऊपर आपको एक कैमरा करके दिख रहा होगा, तो इसका स्क्रीनशॉट का फ़ायदा क्या होता है ना कि इसके लिए आपको पूरी फ़ोटो शेयर नहीं करनी पड़ती, खाली आपको लिंक शेयर करनी पड़ती है। तो अगर आप इधर टेक अ स्नैपशॉट पे क्लिक करोगे तो जैसे आप टेक अ स्नैपशॉट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे एक लिंक खुल जाएगी, ठीक है। तो ये लिंक देखो, जैसे मैंने यहाँ पे अभी खोल ली, इसको मैं कॉपी पे क्लिक करके कहीं पे भी शेयर कर सकता हूँ या ट्वीट कर सकता हूँ इस लिंक को। तो इस चीज़ का एक बहुत अच्छा फ़ायदा ये भी है, देखो अगर आप इसको जैसे ट्वीट करना चाहते हो, ठीक है, तो अगर जैसे चलो अभी मान लो इसको एक एग्जाम्पल की तरह ट्वीट करते हैं, तो इसको मैं ट्वीट करना चाहता हूँ, मैं इधर ट्विटर पे क्लिक करूँगा अब मैं ट्वीट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे hash tag M S T C limited करके लिख के आ जाता है, चार्ट लिख के आ जाता है और ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम लिख के आ जाता है, ठीक है। और उसके जस्ट नीचे आप साथ ही साथ अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपको कोई डाउट है उस चार्ट के अंदर, या फिर आप कुछ हमें समझाना चाहते हो या फिर कुछ हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, तो आप एट द रेट INVESTOGRAPHER लिख दो उसके अंदर, जो ये कमेंट लिख के आ रहा है। उसके बाद सिर्फ आपको एट द रेट INVESTOGRAPHER और हमारा लोगो वाला जो है ना उसके ऊपर क्लिक करके ऐसे आप लिख सकते हो। अभी जैसे मैं इधर लिख देता हूँ Trading View Tutorial, बाकी आप उधर ऐसे लिख सकते हो कि please give me the target या फिर how is this breakout, ऐसे कुछ लिख सकते हो और एट INVESTOGRAPHER वन करके लिख सकते हो। तो अभी मैंने Trading View Tutorial करके ट्वीट कर दिया, तो अभी आप जाके चेक करना हमारे ट्विटर पे ट्वीट आ गया होगा और धड़ाधड़ सब लोग इसको लाइक कर देना अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो, ठीक है। तो ये हो गई बेसिक सी चीज़ एक। अब फाइनली हम लोग चलते हैं, इंडिकेटर हम लोगों ने देख लिया, ड्राइंग हम लोगों ने देख लिया। अब बहुत ही सिंपल दो चीज़ें मेरे को और दिखानी है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। वो आपको यहाँ पे एक डंडा करके दिख रहा है जो इस तरीके से एरो का। तो अगर आपको कभी मेजर करना है किसी चीज़ को, जैसे स्केल लेके हम लोग नापते हैं ना, तो जैसे अगर मान लो आपको ये नापना है कि ये स्टॉक 375 से लेकर 260 तक गिरा तो कितना परसेंट गिरा, तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो प्राइस रेंज को। तो प्राइस रेंज को जब आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप 370 से लेकर के इसको एक्सटेंड कर सकते हो 265 तक। तो आपको पता चल गया कि देखो एक सौ आठ रुपये गिरा है और 28.9% मतलब 29% गिरा है, ठीक है। तो इससे आपको ये पता चल जाता है। तो प्राइस रेंज के अंदर दो ऑप्शन है जो मेरे को यूजफुल लगते हैं कि एक तो ये सिंपल प्राइस रेंज वाला जो होता है, उससे हमें स्टॉप लॉस अगर अपना नापना हो कि कितने परसेंट का स्टॉप लॉस लग रहा है, या फिर हमें अपना profit अगर नापना हो, जैसे मैं स्क्रीनशॉट जब डालता हूँ profit के, तो हम लोगों की तो आप लोगों ने देखी होगी आदत नहीं है कि हम लोग अपना profit लॉस उसमें दिखाएं कि मेरे को 10 लाख का profit हुआ, मेरे को 50 लाख का profit हुआ। हम लोग अपना चार्ट पे ही profit लॉस दिखाते हैं। तो उस पर आप लोगों ने देखा होगा कि अगर जैसे मैंने यहाँ पे बाई किया होगा और यहाँ पे अगर चल रहा होगा स्टॉक, तो मैं इस तरीके से दिखाता हूँ कि देखो 91% profit चल रहा है। तो उस तरीके लिए आप यूज़ कर सकते हो इसको। और दूसरा एक जो मेरे को अच्छा लगता है, लॉन्ग पोजीशन करके एक होता है। लॉन्ग पोजीशन में आप क्या कर सकते हो कि जैसे मान लो कोई स्टॉक है, आपने यहाँ पे बाय करना था, ठीक है, तो यहाँ पे आपको बाय करना था, तो यहाँ पे आपने उसको बीच में लगा दिया और स्टॉप लॉस जो है आपका, जैसे स्टॉप लॉस मान लो आपने यहाँ पे रखा था, ठीक है, इस वाले लेवल पे स्टॉप लॉस रखा था, तो यहाँ पे आपने अपने नीचे वाले पार्ट को फिट कर दिया और टारगेट मान लो आपने जैसे यहाँ पे ये टॉप वाला पार्ट है, यहाँ पे टारगेट आपको रखना था, तो ऊपर से जो ग्रीन पार्ट है उसको एक्सटेंड करके यहाँ पे ले आओ, ठीक है। तो ये चीज़ आपने मेरे को यूज़ करते हुए भी देखी होगी। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जो स्टॉप लॉस है हमारा वो 13% का स्टॉप लॉस लग रहा है, टारगेट हमारा 30% का लग रहा है, प्लस हमें ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो खुद ही कैलकुलेट करके बता देता है। तो 2.24 करके रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमको बता देगा ये। तो काफ़ी कुछ ये सिंपल हो जाता है, काफ़ी कुछ ईजी हो जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं वॉच लिस्ट की तरफ।
तो एक बार जल्दी से चैट में हैशटैग वॉच लिस्ट लिख दो और चलते हैं हम लोग कैसे हम लोगों को वॉच लिस्ट अपनी बनानी है और कैसे हम लोग वॉच लिस्ट में स्टॉक्स को ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो हैशटैग वॉच लिस्ट लिखो जल्दी से चैट के अंदर। अगर यहाँ तक क्लियर हो तो जल्दी से चैट में हैशटैग येस लिखो। और यार पसंद आ रहा हो तो लाइक करो यार, करना और Twitter को फॉलो कर लेना, Telegram वगैरह भी ज्वाइन कर सकते हो। पहली बार आए हो तो हैशटैग न्यू लिखो और पुराने लोग जल्दी से वी आर द Investographers लिखो।